अगर आप टैरो में, ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज़ भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और इसी से ही रिलेटेड अगर कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। अब देखिए, अगर आप व्हाट्सएप करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा क्योंकि कॉल्स एट टाइम्स मिस हो जाती हैं, लेकिन व्हाट्सएप आप करते हैं तो आपको जवाब ज़रूर मिलता है। और अगर आपका टैरो ऑकल्ट में बहुत इंटरेस्ट है लेकिन अभी आप सीखने के मूड में नहीं हैं, आप मेरा फ्री वेबिनार ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको जानने को मिलेगी। और इन दोनों के ही लिंक्स यानी कि टैरो सर्टिफिकेशन और वेबिनार के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए जून 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि जून मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, क्या आप महसूस करेंगे, फाइनली अगेन जून मंथ में आप दोनों के बीच में क्या रह रहा है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, मून साइन हो या फिर सन साइन हो। तो चलिए जी देखते हैं कि जून मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। चलिए Virgos, आप लोगों के लिए देखें कि जून 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली जून मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है ट्रबल्स अहेड। और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि या तो जून मंथ में कुछ इश्यूज, कुछ मसले, कुछ प्रॉब्लम्स आप Partner से रिलेटेड, इस Relationship से रिलेटेड महसूस कर रहे हैं, या फिर जून मंथ में जो भी चीज़ें हो रही हैं आपको ऐसा लग रहा है कि भाई इन चीज़ों की वजह से आगे बड़ी मुश्किलें हो सकती हैं, आगे बड़ी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि पर्सनल फ्रंट में कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे हैं। एंड यहाँ पर इन ट्रबल्स, इन इश्यूज, इन मसलों के लिए सब वर्गोस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन ट्रबल्स अहेड के ऊपर द हेरोफेंट रिवर्स का कार्ड कहता है या तो आप दोनों में से कोई एक बहुत ज़िद्दी, बहुत स्टबर्न किसी चीज़ को लेकर हो रहे हैं, या फिर आप दोनों डिफरेंट रिलीजन को बिलोंग करते हैं, या फिर आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि भाई सोसाइटी आपके Relationship को नहीं एक्सेप्ट करेगी या आपके जो घर के बड़े हैं वो नहीं अप्रूव करेंगे। तो कहीं देखिए इन सब चीज़ों के अराउंड भी कुछ इश्यूज, कुछ मसले या तो जून मंथ में रह रहे हैं, या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि इन्हीं चीज़ों की वजह से आगे चलकर मुश्किलें हो सकती हैं।
और शायद इसीलिए यहाँ पे sending you love and seven of coins reverse के कार्ड्स कहते हैं कि मन ही मन आप बहुत एक प्यार, बहुत एक लव, बहुत एक मोहब्बत अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं, लेकिन फिर भी पॉज लेते हुए दिख रहे हैं, थोड़ा सा चीज़ों को और समझना चाह रहे हैं। एक you know analysis आप अपने मन में करते हुए दिख रहे हैं कि भाई अब you know जिस मकाम पे ये Relationship है, जिस मकाम पे आप हैं इस Relationship में, वहाँ से आपको क्या करना चाहिए। आपको ऐसे ही सीधे आगे बढ़ते जाना चाहिए इस Relationship में, या फिर आपको यू टर्न ले लेना चाहिए, राइट टर्न लेना चाहिए, लेफ्ट टर्न लेना चाहिए, आखिर आपको क्या करना चाहिए। तो एक सोच, एक प्लानिंग आपके मन में रहती हुई दिख रही है। और कहीं आप हो सकता है कि इन सब चीज़ों को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे टॉवर रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक सफोकेशन, एक घुटन आप एंड जून में या जून मंथ में महसूस कर सकते हैं। अब देखिए फिर से कहूँगी सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, क्योंकि द टॉवर के नीचे हाई मेंटेनेंस का कार्ड है, तो कुछ वर्गोस के लिए लिटरली हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि भाई आपके Partner ना बहुत नखरे वाले हैं, बहुत एटीट्यूड है, इतना एटीट्यूड तो भाई आप नहीं सहन कर पाएंगे, इतना नखरा तो आप नहीं झेल पाएंगे, इतनी हाई उनकी मेंटेनेंस है कि भाई आपके बस की नहीं है, और इसीलिए एक सफोकेशन, एक घुटन आप महसूस कर रहे हैं। या फिर आप हाई मेंटेनेंस हैं, यानी कि आपका बड़ा एक एटीट्यूड है, आपका बड़ा एक नखरा है और कहीं आपके Partner उस चीज़ को नहीं झेल पा रहे हैं, या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि भाई आप एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं। तो देखिए अगेन सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपको किसी चीज़ पे बहुत गुस्सा आ रहा है, आप एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है बहुत प्यार आ रहा है, आप एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं। तो फिर से कहूँगी देखिए रीज़न सबके लिए डिफर रहेंगे, लेकिन एक सफोकेशन, एक घुटन किसी लेवल पे आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए मंथली रीडिंग है तो आप घबरा ना जाइएगा कि अरे पता नहीं क्या होने वाला है। छोटी-मोटी चीज़ें होती हैं, हमारा Relationship कितना भी अच्छा हो, कभी-कभी वो एक पॉइंट आता है जहाँ पे हम नहीं एक्सप्रेस कर पा रहे होते हैं, हमें थोड़ा नहीं अच्छा लग रहा होता है। तो this is all part and parcel. इस चीज़ से परेशान नहीं होना है, इसको कैसे सॉल्व करके चीज़ों को बेटर करना है, आपने उस पर फोकस करना है। एंड अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है अफ्रेड ऑफ लव। तो कहीं उन्हें प्यार से डर लगता है, प्यार से वो घबराते हैं और कहीं इसीलिए देखिए बहुत कंफ्यूज्ड वो रहते हुए दिख रहे हैं। कहीं क्लैरिटी नहीं है, फियर्स हैं, इनसिक्योरिटीज़ हैं और हो सकता है बहुत इमोशनल हो जाते हों, बहुत सेंटिमेंटल हो जाते हों या सेंसिटिव हो जाते हों। और कहीं देखिए मिड जून के लिए यहाँ पे चीटिंग एक्यूज्ड का कार्ड कहता है कि या तो you know उनको चीटिंग का डर है, हो सकता है पास्ट उनका एक्सपीरियंस अच्छा ना रहा हो, पास्ट Relationship में उनको चीटिंग मिली हो और कहीं वो चीटिंग को लेके डरते हों, या फिर you know आपकी तरफ से कोई ऐसी बात हुई जो उनको लगा कि भाई फेयर नहीं है। यहाँ पे देखिए चीटिंग, मैं रोमांटिक ट्रायंगल की बात नहीं कर रही हूँ, चीटिंग किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की हो सकती है और वैसे भी ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पर हम स्पेसिफिकली बोल ही नहीं सकते कि चीटिंग का रीज़न क्या है, लेकिन डेफिनेटली या तो आपके Partner को आपकी तरफ से एक अनफेयर एनर्जीज महसूस हो रही हैं कि भाई आप उनके साथ फेयर नहीं हैं, या फिर उनकी ही तरफ से उनको लग रहा है कि भाई वो इतने फेयर नहीं हैं। अब जब आप लोग टाइम एनर्जी Relationship में नहीं दे पाते हैं, ट्रांसपेरेंसी किसी भी रीज़न की वजह से नहीं मेंटेन कर पाते हैं, या देखिए फ्लर्ट और वो तो होती है चीटिंग, इस तरीके की एनर्जीज़ हैं, तो किसी भी तरीके की एक you know ऐसी सी एनर्जीज़ या तो आपके Partner आपकी तरफ से महसूस कर रहे हैं या उनको खुद के लिए लग रहा है। जो भी मन में महसूस कर रहे हैं कहीं सरफेस लेवल के लिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है एफर्ट ले रहे हैं, इनिशिएटिव ले रहे हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी एक्स्ट्रा एफर्ट लेते हुए दिख रहे हैं, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव इस Relationship के लिए लेते हुए दिख रहे हैं, बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली चीज़ों को डील कर रहे हैं, किसी भी चीज़ से घबरा नहीं रहे हैं। और कहीं देखिए एंड जून के लिए returning and ten of wands reverse के कार्ड्स कहते हैं कि अगर आप दोनों के बीच में कुछ भी इश्यूज मसले चल रहे हैं जहाँ पे आप लोगों की उतनी बात अगर नहीं हो रही है तो आपके Partner आपके पास वापस आना चाहते हैं, Relationship में रिकन्सिलिएशन चाहते हैं। एंड अगर you know ऐसा नहीं है, Relationship ठीक ठाक है, तो भी कहीं you know जैसे आप लोगों का Relationship पहले होता था स्टार्टिंग में, वैसा वो Relationship चाहते हुए दिख रहे हैं और इन्हीं सब चीज़ों को लेकर कहीं एक प्रेशर, एक बर्डन वो महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कि जून मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जून स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे ट्रैकिंग लोकेशन का कार्ड कहता है कि आप दोनों एक दूसरे पे पूरी नज़र रखे हुए हैं, एक दूसरे को बहुत अच्छे से ऑब्जर्व कर रहे हैं, देख रहे हैं कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं। और कहीं देखिए सेवन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है पीछे जो भी डिस्ट्रैक्शंस थी, जो भी चीज़ों की वजह से अगर आप दोनों डिसीजन चॉइस नहीं ले पा रहे थे, या फिर से मैं कहूँगी कि एक Relationship पे फोकस नहीं कर पा रहे थे, कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे थे, तो सभी डिस्ट्रैक्शंस को हटा के इस Relationship पे फोकस करना चाह रहे हैं। यानी कि जो भी चीज़ें इस Relationship में इश्यूज़ क्रिएट कर रही हैं उनको हटाना चाह रहे हैं और फिर से कहूँगी Relationship पे फोकस करना चाह रहे हैं। And the magician reverse dirty and messy के कार्ड्स कहते हैं कि मिड जून हो सकता है बहुत ग्रेट ना जाए, मिड जून में कुछ इश्यूज मसले रह सकते हैं, आप दोनों के बीच में हो सकता है आर्ग्यूमेंट हो या जो भी चीज़ हो रही है, कहीं बहुत डर्टी, बहुत मेसी हो रही है, बहुत चीज़ें ख़राब हो रही हैं और कहीं आप दोनों में से कोई एक थोड़े से मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, थोड़े से डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं और आप दोनों में से किसी एक जन को ऐसा लग सकता है कि भाई मुझे यूज़ किया, मुझे फॉर ग्रांटेड लिया, मेरी वैल्यू नहीं करी, और आप दोनों में से कोई एक जन थोड़े से कंट्रोलिंग, थोड़े से डोमिनेटिंग भी हो सकते हैं और फिर से कहूँगी मैनिपुलेटिव भी हो सकते हैं।
एंड इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज भी यहाँ पर फोर ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक बोर्डम, एक मोनोटनस सी एनर्जीज जून एंड में रह सकती हैं। कहीं एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है, उतना मोटिवेटेड नहीं महसूस कर रहे हैं। डीपर लेवल के लिए सॉल्विंग एन इशू का कार्ड कहता है कि जो भी इश्यूज, जो भी मसले हैं, उनको सॉल्व मन ही मन आप दोनों करना चाह रहे हैं, लेकिन कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। तो I know Virgos बहुत ग्रेट रीडिंग नहीं है जून मंथ की, बट मैंने हमेशा कहा है कि टैरो गाइडेंस के लिए होता है। तो आपने इस रीडिंग को बिल्कुल लिटरली मान के बैठ नहीं जाना, परेशान नहीं होना है कि अरे भाई देखो जून मंथ भी खराब गया। आपने इस रीडिंग से पॉइंट्स लेने हैं जिन पे वर्क करके आप इस Relationship को बेहतर कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए, एंड जून के लिए सॉल्विंग एन इशू के ऊपर फोर ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है, तो बहुत ही क्लियर यहाँ पे ये कार्ड्स कहते हैं कि कोई प्रॉब्लम, कोई इशू है जिसको सॉल्व करने की ज़रूरत है और आप दोनों एक दूसरे के साथ बैठ के एक you know healthy communication करके इस मसले को सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन कहीं आप दोनों में से कोई एक एक्शन ही नहीं ले, नहीं ले रहे हैं, कहीं you know एक मोटिवेशन, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग है। तो किसी भी तरीके से अगर ये एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट ला सकते हैं, कहीं you know खुद को मोटिवेट कर सकते हैं, Partner को मोटिवेट कर सकते हैं, तो कहीं आप जून एंड की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे। इसी तरीके से देखिए पूरी रीडिंग में बहुत सारे आपको पॉइंट्स मिलेंगे, आप वो पॉइंट्स नोट डाउन करें और कैसे आप Relationship पे वर्क करके इसको बेटर कर सकते हैं उस पर फोकस करें। तो ये था वर्गोज़ आप लोगों के लिए जून 2024 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।